नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। देखते हैं आज की कुछ खास खबर। मध्यप्रदेश में कांग्रेस बीजेपी में विधायकों को तोड़ने की जंग। मध्यप्रदेश में बीजेपी और कांग्रेस में सत्ता का खेल जारी है। ऑपरेशन लोटस के जरिए कमलनाथ सरकार को समर्थन करने वाले 4 विधायक बीजेपी के खेमे में चले गए हैं। कांग्रेस विधायक हरदीप सिंह डंग के इस्तीफे की खबर के बीच मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बीजेपी को तगड़ा झटका दिया है। मुख्यमंत्री निवास पर बीजेपी विधायक नारायण त्रिपाठी और संजय पाठक ने देर रात कमलनाथ से मुलाकात की। वहीं बीजेपी के विधायक शरद कोल पहले से ही बगावत का रुख अपनाते हुए कांग्रेस के साथ खड़े हैं। कमलनाथ से मिलने के बाद नारायण त्रिपाठी ने अपने इस्तीफे की खबर को गलत बताया। मुख्यमंत्री निवास पर बीजेपी नेताओं को देखे जाने के बाद सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। मध्यप्रदेश में चल रहे राजनीतिक घटनाक्रम के बीच भाजपा के प्रमुख नेताओं को दिल्ली बुलाया गया है। कहा जा रहा है कि यह सभी नेता पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा व अन्य वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो भाजपा के कुछ विधायकों के कांग्रेस के संपर्क में होने की खबरों से आला कमान चौकन्ना हो गया है। साथ ही कांग्रेस की स्थिति पर मंथन जारी है। मध्यप्रदेश में कमलनाथ सरकार एक बड़े संकट में फंसती नजर आ रही है। सूत्रों की माने तो कैबिनेट की बैठक के बाद कुछ और मंत्रियों ने भी इस्तीफे की पेशकश की है। 4 लापता विधायकों में से एक कांग्रेस विधायक हरदीप डंग ने इस्तीफा दे दिया है। वहीं कल देर रात मुख्यमंत्री कमलनाथ से 2 बीजेपी विधायकों की मुलाकात के बाद सियासी गहमागहमी तेज हो गई है। इसी बीच कांग्रेस नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने सरकार बचाने के लिए एक फॉर्मूला सुझाया है, जिसमें उन्होंने बजट सत्र के बाद कैबिनेट का तुरंत विस्तार किए जाने की बात कही है। मगर अब सवाल इस बात पर है कि क्या दिग्विजय सिंह के फॉर्मूले से कमलनाथ सरकार पर आया संकट टल सकता है। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS Hindi लिखें और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। लिंक, ट्विटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहें MNS news live के साथ। नमस्कार।